हेलो बच्चों, आपका अपने tutor talk चैनल में स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक इम्पोर्टेंट डेरिवेशन लेकर आया हूँ जो कि class 11 physics की है। Moment of inertia of a rigid body. सबसे पहले इसमें इनर्शिया के कॉन्सेप्ट को क्लियर करते हैं। इनर्शिया क्या होता है? किसी भी ऑब्जेक्ट की वह प्रॉपर्टी जो उसको अपनी जो भी उसकी पोजीशन है, चाहे वो रेस्ट में है या फिर मोशन में है, उसी पोजीशन में रहना चाहती है, उस प्रॉपर्टी को हम इनर्शिया कहते हैं। न्यूटन के फर्स्ट लॉ के अकॉर्डिंग, न्यूटन का फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन हमें बताता है अगर कोई बॉडी रेस्ट में है तो वह रेस्ट में ही रहना चाहती है जब तक उस पर कोई एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई ना की जाए, या फिर अगर कोई बॉडी मूव कर रही है तो वह अपनी उसी स्ट्रेट लाइन मोशन में रहना चाहेगी जब तक उस पर कोई एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई ना की जाए। हम डेली लाइफ में ये चीज़ें एक्सपीरियंस करते भी हैं। जैसे अगर बस में देखें, अगर बस में कोई पैसेंजर, बस खड़ी हुई है एट रेस्ट पोजीशन पर है और उसके बीच में कोई पैसेंजर खड़ा हुआ है, ठीक ऐसे पैसेंजर मान लीजिए अगर खड़ा है, तो अगर इस समय क्या है, जो बस है वह रेस्ट पोजीशन पर है और जो पर्सन है वह भी रेस्ट पोजीशन पर है। अगर ये जो बस है आगे की तरफ मूव करती है, ठीक है, तो ये पर्सन अपनी पोजीशन पर जो होगा उसकी बॉडी पोजीशन पर ही रिसिस्ट करेगी, तो क्या होगा, उसकी बॉडी पीछे की तरफ थोड़ी झुक जाती है, अचानक उसको पीछे की तरफ झटका लगता है। इसी तरह से अगर बस और पर्सन बीच में जो है, बस मतलब मूव कर रही है तो पर्सन भी सिंपली बात है बीच में मोशन में, बस और पर्सन दोनों मोशन में है। जब अचानक बस की ब्रेक लगती है तो जो ऑब्जेक्ट होता है, जो बॉडी होती है बीच में, वो है आगे की तरफ झुक जाती है, क्योंकि पर्सन की जो बॉडी होती है उस समय भी मोशन में रहना पसंद करती है। तो यह एक तरह से किसी भी ऑब्जेक्ट की या किसी भी बॉडी की प्रॉपर्टी होती है कि ऑब्जेक्ट जिस भी स्टेट में हो उसी स्टेट में रहना पसंद करता है। वैसे ही Moment of Inertia की बात करें तो यह एंगुलर एक्सेलरेशन या कह लो एंगुलर वेलोसिटी पर अप्लाई होता है। अगर किसी एक्सिस के अराउंड कोई ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है, किसी एक्सिस के अराउंड कोई ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है तो उसी मोशन में वह रहना पसंद करता है। इसे हम बोलते हैं Moment of Inertia, जो कि सर्कुलर मोशन पर अप्लाई होता है, Rotational Motion पर। और जैसे हम एक रिजिड बॉडी लेते हैं, रिजिड बॉडी जैसे हमने यहाँ पर एक एक्सिस किया ड्रॉ, इसे जेड एक्सिस का नाम दे लिया और ये एक्स एक्सिस हो गया और यह है वाई एक्सिस। यहाँ पर कोई किसी भी शेप की या साइज की एक हमने बॉडी ले ली, रिजिड बॉडी। अब ये जो रिजिड बॉडी है यह बहुत सारे पार्टिकल्स से मिलकर बनी होगी।
तो हम इसके सभी पार्टिकल्स तो नहीं दिखा सकते, लेकिन हम इसको उसके कुछ पार्टिकल्स शो कर देते हैं। थोड़ा बॉडी को बड़ा कर लिया। मान लीजिए यहाँ पर एक पार्टिकल्स है, एक पार्टिकल्स यहाँ पर है, एक हमने पार्टिकल्स यहाँ पर और एक पार्टिकल्स हमने यहाँ पर मान लिया। तो ये हो गया हमारा एम वन, इसको नेम दे लिया, अगले को एम टू, नेक्स्ट को एम थ्री, और जितने पार्टिकल्स होंगे लास्ट पार्टिकल को एम एन नेम दे लिया। अब इन पार्टिकल्स की जिस एक्सिस के अराउंड ये मूव कर रही है, मान लेते हैं जेड एक्सिस के अराउंड ये मूव करेगी, तो वहाँ से इसका जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस होगा, जैसे एम वन पार्टिकल का जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस होगा उसे आर वन का नेम दे लिया, एम टू पार्टिकल्स का जो डिस्टेंस है उसे are to, और एम थ्री पार्टिकल्स का जो अपने एक्सिस से परपेंडिकुलर डिस्टेंस है आर थ्री, और एम एन का जो डिस्टेंस है उसे आर एन का नेम दे लिया। तो यहाँ पर हमारे पास डायग्राम कुछ इस तरह से पहले से बना हुआ है। तो यहाँ पर जो M one, M two, M three और एम वन जो पार्टिकल शो किए गए हैं, जिनके मास हैं M one, M two, M three, M N, इनकी जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है उनको नेम दे लेते हैं। जो एम वन पार्टिकल है इसका डिस्टेंस आर वन है ओ जेड से, ऐसे अगले का are to, M three का आर थ्री और एम एन का आर एन. जो Moment of Inertia का फार्मूला होता है वो क्या होता है, I equal M R square. तो यहाँ पर जब Moment of Inertia हम निकाल लेंगे तो एम के अलग अलग पार्टिकल्स शो किए गए हैं, तो जो Moment of Inertia होगा वो सम होगा इक्वल एम वन और आर वन का square, M one R one का square plus M two R two का स्क्वायर, आगे ये एम थ्री है और आर थ्री, एम थ्री और आर थ्री का स्क्वायर और dot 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 plus M N और आर एन का स्क्वायर। डॉट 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 हमने इसलिए डाला क्योंकि बहुत सारे पार्टिकल्स होंगे, तो हमने बस एग्जांपल के तौर पर वन टू थ्री और एम एन लास्ट पार्टिकल्स को एम एन नाम दे लिया। अब इनका सम करने के लिए इनका फॉर्मूला कैसे बनाएंगे, क्योंकि जो कि बनेगा ऐसे सम्यूशन, मतलब ये टोटल जो होगा, और यहाँ पर फॉर्मूला दे लेते हैं एम आई और आर आई स्क्वायर। अब आई का क्या मतलब है बच्चों, I means हमने एक फॉर्मूला प्रिपेयर कर दिया कि जितने भी पार्टिकल्स होंगे, आई मतलब जो काउंटिंग शुरू होगी I equal one से, मास नंबर वन पार्टिकल से आगे प्लस करते जाओ, सेकंड पार्टिकल्स, थर्ड पार्टिकल्स का इनर्शिया, यहाँ पर वन टू थ्री फिल करते जाओ और अप टू जाना है एन तक। तो जो हमने वन टू थ्री फोर ऐसे प्लस कर रहे थे उसका ये ऐसे फॉर्मूला बना के लिख सकते हो, जो बता देगा कि वन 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 फिर टू टू फिर थ्री थ्री आगे प्लस हो रहा है, ऊपर वाला एन मतलब कि अप टू एन तक ये प्लस होगा। तो Moment of Inertia में आप ये भी लिख सकते हो द क्वांटिटी एक्सप्रेस्ड, जो moment of inertia of a rigid body क्या है, the quantity expressed by the body resisting angular acceleration, जो कि होता है विच इज़ द सम होता है, मतलब टोटल होता है, ये टोटल किया है, किसका टोटल होता है, product of the mass of every particles, every particles के मास का और square of the distance from the axis of rotation, और जो डिस्टेंस है उनके स्क्वायर का, यानी कि आर के स्क्वायर का, मास और आर के स्क्वायर के प्रोडक्ट कर कर उनका सबका सम होता है moment of inertia of a rigid body. अगर moment of inertia of a rigid body के एस आई यूनिट की बात करें तो मास का मतलब क्या होता है, के जी, आर मीन डिस्टेंस यानी कि मीटर, आर स्क्वायर मतलब मीटर का स्क्वायर, तो के जी मीटर स्क्वायर है एस आई यूनिट। नेक्स्ट अब इसका डायमेंशनल फार्मूला लिखते हैं। डायमेंशनल फार्मूला, जो डायमेंशनल फार्मूला होगा वो कैसे बनेगा, यहाँ पर देखो मास है और यहाँ पर आर स्क्वायर, मास मतलब एम से लिखते हैं, आर क्या है रेडियस, यानी कि रेडियस मतलब डिस्टेंस, जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है वो क्या है एक तरह से लेंथ है और उसका स्क्वायर है तो एल स्क्वायर, टाइम इस फॉर्मूला में नहीं है तो टी जीरो। अब बात करते हैं Moment of Inertia जो है इसको कौन-कौन से फैक्टर इफेक्ट करते हैं। तो जिन फैक्टर पर ये डिपेंड करता है, सबसे पहली बात तो है मास ऑफ बॉडी, क्योंकि फॉर्मूले में हमने मास यूज़ किया है एम वन एम टू, तो मास ज़्यादा होगा तो ज़्यादा बड़ा आंसर आएगा, कम होगा तो कम, तो मास पे डिपेंड करता है। सेकंड मास डिस्ट्रीब्यूशन, कि जो पार्टिकल्स का मास है उसका डिस्ट्रीब्यूशन कैसा है, जैसे एक पार्टिकल्स इधर है तो इसका आर छोटा आएगा, अगर पार्टिकल्स एक्सिस से दूर है तो उसकी आर की वैल्यू बढ़ जाएगी, तो उसके अकॉर्डिंग भी Moment of Inertia की वैल्यू में चेंजेस आता है। सेकंड है साइज एंड शेप, साइज और शेप के अकॉर्डिंग भी पार्टिकल्स की पोजीशन बदलेगी, तो उस पर भी डिपेंड करता है moment of inertia. Axis of rotation तो डिपेंड करता है, जैसे इसमें हमने ली एग्जांपल जेड एक्सिस के अराउंड मूव कर रहा है, अगर इसी का वाई एक्सिस के अराउंड Moment of Inertia निकालें, अगर वाई एक्सिस के अराउंड मान लो ये मूव कर रहा है, तो फिर सभी पार्टिकल्स के जो डिस्टेंस की वैल्यू होगी, आर की वैल्यू होगी, वो अकॉर्डिंग टू एक्सिस चेंज हो जाएगी।
तो एक्सिस के अकॉर्डिंग भी इसकी वैल्यू में चेंजेस आता है। तो यह था topic moment of inertia of a rigid body. अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.